Hello friends, welcome to Sarthi little garden. और कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, काफ़ी दिन के बाद वीडियो बना रही हूँ, तो आज सोचा बारिश की बूंदें आसमान से टपक ही रही थी कि मेरी जो वाटर लिली है और रेन लिली है दोनों ही खिल उठी हैं। और ये देखिए कितना खूबसूरत ये नज़ारा मुझे लगा और इसको देखते ही इतना मन खुश हो गया ना कि आप बस पूछिए ही मत। और कुछ ही दिन पहले मैंने इस टैंक की सफाई की है, आप नीचे इसकी सरफेस देख पा रहे होंगे कितना क्रिस्टल क्लियर ये वाटर लग रहा है। और बारिश की बूंदें पड़ने के साथ ही ये तो और भी खूबसूरत हो गया। इसकी पत्तियों में बूंदें इस तरह से खूबसूरत लग रही हैं कि इसकी शायद शब्दों में मैं इसे बयां नहीं कर सकती। तो देखिए दोस्तों, कितनी खुशी होती है जब आपके गार्डन में इस तरह से जो नई वैरायटी के फूल हैं ना वो खिलते हैं। तो देखिए आपने देखा मैंने अपने इस टैंक में सारे चार से पाँच ये जो पॉट है ना, टोकरियाँ जो ये tub होते हैं छोटे छोटे, वो रखे हुए हैं। और ये देखिए ये येलो कलर का मेरा फ्लावर है, कितना खूबसूरत लग रहा है ना। और ये देखिए तो दोस्तों देखिए, आप जब कोई खूबसूरत चीज़ देखते हैं ना तो उसकी तारीफ़ आपको ज़रूर करनी चाहिए, मुझे ये लगता है। तो देखिए पत्तियों का जो कलर है इसमें आपको पता चल रहा होगा, जो बिल्कुल ग्रीनिश कलर की पत्तियां हैं ना उसमें येलो कलर के फ्लावर्स हैं। और इस तरह से जो ये डार्क पत्तियों के जो ये पत्तियां हैं इसमें जो फ्लावर है ना इसमें पिंक कलर है एक और एक पीच कलर है। तो उसका वीडियो भी मैं बहुत जल्दी डालूंगी आपके लिए। और देखिए कितना क्रिस्टल क्लियर है ये पानी। छोटे से tub में लगाया है, इसमें भी मैंने एक छोटा tub अंदर डाला है। इससे फ़ायदा ये होता है ना कि आपका जो टैंक है वो सफाई उसमें बहुत आसानी से और इजीली हो जाती है और आप पानी चेंज भी बहुत आसानी से कर लेते हैं। इस पर मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं अपने वाटर लिली पे और बहुत खूबसूरत ये प्लांट है। इसकी इतनी अच्छी ग्रोथ इसलिए है क्योंकि मैं इसे गोबर की खाद और जो वुड ऐश होती है, लकड़ी की जो राख होती है हमारे घरों में, वो डाली है मैंने। इसकी जो मिट्टी है और साधारण मिट्टी में मैंने इसे ग्रो किया है क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है कि क्ले उसमें ही हम इसे ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए ये छोटी सी बर्ड मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ, बहुत खूबसूरत लग रहा है। और खाद इसके अलावा आप इसे फर्टिलाइज़ अच्छे से करने के लिए एन पी के नाइनटीन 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 का fertilizer दे सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा है। बस आधी चम्मच आप प्रत्येक इस तरह की छोटी टोकरी में डाल दीजिए, वो काफ़ी है आपके प्लांट के लिए। पंद्रह दिन के अंतराल में आप इसे देते रहिए और इतने हेल्दी प्लांट्स पाइए।